यहाँ एक बात मैं और कहना चाहूँगा। सूची की जब हमने बात की थी तो सूची में विषयों की संख्या संतानवे, बासठ, बावन, थोड़ा सा इसमें बदलाव होता रहा है समय के साथ साथ। जो यूनियन सूची है उसमें सौ विषय हैं, संतानवे। सूची में विषयों के बदलाव का प्रावधान है, जैसा मैंने पूर्व में बताया। जरूरत पड़ने पर केंद्र सरकार राज्य सरकार की सूची में कानून के विषय पर कानून बना सकती है और साथ ही प्रक्रिया में जाते हुए वह राज्य की सूची के कुछ विषयों को समवर्ती में भी स्थानांतरित कर सकती है। तो इसलिए यह संख्या बदल सकती है। वर्तमान में यह संख्या सौ है। केंद्र सूची में सौ विषय हैं, राज्य सूची में इकसठ विषय हैं और समवर्ती में बावन विषय। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि विषयों का विभाजन कैसे होता है। इसके साथ एक बिंदु और, ये जब सूचियों का विभाजन होता है तो सूचियों में होने आने वाले विषयों की संख्या तो एक और स्पष्ट करती है कि केंद्र के पास सबसे ज़्यादा विषय हैं। इसके अलावा जो विधायकी प्रावधान है, विधायकी संबंधों की मैं बात कर रहा हूं, तो उसमें हम देखेंगे कि सेंटर सबसे ज़्यादा हावी है, उससे कम समवर्ती सूची और सबसे कम राज्य सूची। अर्थात यदि समवर्ती सूची या राज्य सूची में कुछ कानून बना तो सबसे पहले यूनियन को उसमें सबसे ज़्यादा अहमियत मिलती है, उसके बाद समवर्ती सूची और उसके बाद राज्य सूची। किसी भी तरह का विरोध यदि होगा राज्य सूची और केंद्र सूची के बीच में, तो केंद्र की जो कानून, केंद्र के द्वारा बनाया गया कानून का पालन करने के लिए राज्य बाध्य हैं। और यही स्थिति कमोबेश समवर्ती सूची बनाम राज्य सूची में लागू है। इसके बाद अब मैं उन सब उदाहरणों की ओर चलता हूं जो इन संबंधों से संबंधित हैं, चाहे वे विधायकी संबंध हों। विधायकी संबंध के अंतर्गत गत सत्तर वर्षों में भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में कुछ होने वाली महत्वपूर्ण घटनाएँ, उनका ज़िक्र मैं करूँगा। उसके साथ ही प्रशासनिक संबंधों को लेकर भी कुछ उदाहरण देकर ये स्पष्ट करने की कोशिश करूँगा कि किस प्रकार प्रशासनिक संबंधों में उतार चढ़ाव आता रहा है, केंद्र हावी रहा है, राज्य कमज़ोर रहा है, वाई से वर्षा। कैसे चुनाव की प्रक्रिया इन संबंधों को प्रभावित करती है। चुनाव के प्रक्रिया नहीं, बल्कि बेहतर होगा ये कहना कि कैसे चुनाव के परिणाम इन संबंधों को भी प्रभावित करते आए हैं। साथ ही हम जानेंगे कि वित्तीय व्यवस्था में भी कैसे कुछ ऐसी घटनाएँ हुई हैं जो एक तरीके से लैंडमार्क घटनाएँ हैं, जिन्होंने इन संबंधों को बड़ा स्पष्ट किया है। इन संबंधों से होने वाले टकराव के बाद स्थिति में सुधार लाया है, आदि आदि। इन सब उदाहरणों को जानने के बाद अब हम मान सकते हैं कि अब अच्छी तरह हम इस बात से वाकिफ़ हो गए हैं कि एक संघ में राज्य और केंद्र के बीच में कैसे संबंध रहते हैं, आदर्श संबंध कैसे क्या होने चाहिए और व्यावहारिक दृष्टि से वास्तव में धरातल में इन संबंधों में कैसे उतार चढ़ाव आता रहता है, इसको अब हम समझ गए। और यही राजनीति है। यदि भारत की राजनीति को समझना है तो हमें केंद्र और राज्य के संबंधों से जुड़े हुए मुद्दों को समझना होगा और चुनावी राजनीति को समझना होगा। अर्थात मूल रूप से यदि हम दो अध्यायों का अच्छे से अध्ययन कर लें, जिसमें से एक है चुनाव और प्रतिनिधित्व और दूसरा ये अध्याय संघवाद, तो इन दो अध्यायों के अध्ययन के बाद भारत में जो राजनीति चलती है, जिसे हम राजनीति कहते हैं, पॉलिटिक्स, चलती भाषा में हम कहते हैं बहुत पॉलिटिक्स हो रही है, इस पॉलिटिक्स से हम रूबरू होंगे और उसको अच्छी तरह समझ जाएँगे, उसके विभिन्न आयामों को, विभिन्न उसके दायरे को, उसके विभिन्न डायमेंशंस को। संघ और राज्य का जो विषय है हमारे संविधान में, वह भाग एक में है, क्योंकि वहीं से भारत की राजनीतिक जो व्याख्या है वो शुरू होती है। जो प्रणाली है वो संघ बनाम संघ राज्य संबंधों से ही शुरू होती है। पहला अध्याय हमारा इसी से जुड़ा हुआ है। दूसरा अध्याय नागरिकता और तीसरा मूल अधिकार जिसका हमने अध्ययन किया है, चौथा उसी प्रकार डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि हमारे संविधान निर्माताओं ने कितनी दूरदर्शिता के साथ संविधान का निर्माण किया।
और वह भी ऐसा संविधान जो गत सत्तर अस्सी वर्षों से स्थायी है। पूरा विश्व बदल गया है, भारत भी काफ़ी कुछ बदला है। टेलीफोन की जगह मोबाइल आ गई है, उन्नीस सौ सैंतालीस की कारों की जगह आज अत्याधुनिक कारें आ गई हैं और न जाने कितनी तरह के परिवर्तन हुए हैं। इन सारे परिवर्तनों के बावजूद हमारे संविधान में एक सततता रही है और इस सततता का पूरा श्रेय हमारे संविधान निर्माताओं को जाता है, जिन्होंने बड़े कौशल के साथ, बड़े गहरी सोच के साथ हमारे संविधान का निर्माण किया है और सुनिश्चित किया है कि संविधान स्थायी हो, अक्षुण्ण हो। राज्यों और केंद्र के बीच के संबंधों के कुछ पहलुओं को समझने के बाद अब हम आते हैं एक ऐसे मुद्दे पर जो थोड़ा कंट्रोवर्शियल रहा है। इसका इतिहास उतना ही पुराना है जितना कि भारत की स्वतंत्रता का इतिहास, और वह मुद्दा है जम्मू कश्मीर राज्य और उसकी विशेष स्थिति। जम्मू कश्मीर राज्य और उसकी विशेष स्थिति, विशेष स्थिति किस संबंध में? भारतीय संघ के संबंध में। केंद्र राज्य संबंधों को जैसे तीन संबंधों में बांटा है, विधायी, प्रशासनिक और वित्तीय, तो इनकी धाराओं पर एक नज़र डालें। लेजिस्लेटिव अर्थात विधायी संबंधों की धाराएं 245 से 255 और ये भाग 11 में है, संविधान के भाग 11 में। उसके बाद प्रशासनिक या एडमिनिस्ट्रेटिव धारा 256 से दो अब जो तीसरा जो संबंध का विषय है वित्तीय, वह भाग 11 में ना हो करके फाइनेंशियल या वित्तीय विषय भाग 12 में है। तो आप याद रखेंगे कि केंद्र राज्य संबंधों में दो तरह के संबंधों का जिक्र भाग 11 में है संविधान में, तो वहीं तीसरे तरह के संबंध का जिक्र भाग 12 में है। संसद को जहां केंद्रीय सूची में कानून बनाने का अधिकार है, मंत्रिमंडल राज्य सूची में दखल दे सकता है। संसद को विदेशी मामलों में भी कानून, किसी तरह का कानून बनाने का अधिकार है।
यदि लिस्ट की बात करें तो संघीय सूची जो है, संघीय सूची पूरे देश के लिए है, राज्य सूची केवल राज्य के लिए है, और समवर्ती सूची को देखा जाए तो उसे एक तरीके से कह सकते हैं समवर्ती सूची में वे विषय हैं जिनका डायरेक्ट संबंध, प्रत्यक्ष संबंध जनता से है। तो इस प्रकार हम इस सूची को इस नज़रिए से भी दे सकते हैं, देख सकते हैं कि इनके विषयों का संबंध किससे है। समवर्ती का जनता से है, ये आप याद रखेंगे। इसके मायने ये हैं कि जैसे केंद्रीय सूची में हम रक्षा या रेलवे इसको देखते हैं, ये प्रत्यक्ष रूप से जनता से इनका सरोकार नहीं है। रक्षा का मामला, सुरक्षा का मामला वो केंद्र सरकार की जिम्मेदारी है। दूसरी ओर समवर्ती में शिक्षा को देखें तो इसका सीधा संबंध देश की जनता से है और इसलिए समवर्ती में हम कह सकते हैं बेहतर समझ के लिए कि समवर्ती सूची का ताल्लुकात जनता से जुड़े हुए विषयों से है। इन सूचियों के मामले में एक बात हमको और जाननी है, वह है कि अतिरिक्त न्यायालयों की स्थापना, एक्स्ट्रा कोर्ट, अवशिष्ट विषय जहां है, जो चौथी सूची है, उसमें ऐसे विषय हैं जो संविधान निर्माताओं द्वारा संविधान बनाने के बाद, लागू करने के बाद आते हैं, जिसमें स्पेस है, इसरो है, परमाणु संबंधी विषय है, आदि आदि। अवशिष्ट सूची के बारे में हमें ये ध्यान रखना होगा कि अवशिष्ट सूची को अंग्रेजी में रेसिड्यूरी सब्जेक्ट की सूची कहते हैं और इसमें जो कानून बनाने का प्रावधान है वह कुछ इस तरह है कि राज्यसभा दो तिहाई प्रस्ताव यदि पारित करे तो राज्य सूची से भी कुछ विषय स्थानांतरित किए जा सकते हैं केंद्रीय सूची में। तो अवशिष्ट सूची में केंद्रीय संबंधी विषयों के अलावा, नए विषयों के अलावा जो केंद्र में जाते हैं, राष्ट्रपति के पास ये भी अधिकार है कि वह सूची में बदलाव कर सके। राज्यसभा के दो तिहाई प्रस्ताव से पारित होने पर ही यह बदलाव राज्य सूची से केंद्र सूची में संभव है। और इसी के तहत जो किया गया है, पहले राज्य सूची में जहां छियासठ विषय थे, अब उनकी संख्या घटकर इकसठ हो गई है और समवर्ती सूची में या केंद्र की सूची में, समवर्ती सूची में ये संख्या बढ़ के, समवर्ती में अब बढ़ के संख्या छियासठ के अब बावन हो गई है।
जहां राज्यसभा के की अनुशंसा पर कुछ विषय राज्य सूची से केंद्र या समवर्ती सूची में डाले जा सकते हैं राष्ट्रपति के द्वारा, वहीं केंद्र राज्य संबंधों की यदि बात करें तो हम देखेंगे कि धारा दो से या 245 से दो केंद्र राज्य संबंध पर है। केंद्र राज्य संबंधों से जुड़ी हुई धारा इस विषय पर है। और दो से 300 इन धाराओं का संबंध संपत्ति से है, संविदा से है और फाइनेंशियल मैटर से है, अर्थात वित्तीय संबंधों से दो से लेके 300 तक के मामले जुड़े हुए हैं। दो सौ पैंसठ को थोड़ा हम समझने की कोशिश करें। दो सौ पैंसठ जो धारा है उसमें यह स्पष्ट प्रावधान है कि विधि के बिना कर का अधिरोपण नहीं हो सकता, बिना कानून बनाए ये इस पे किसी तरह का आ, कर का अधिरोपण नहीं हो सकता। और दो सौ छियासठ में कंसोलिडेटेड फंड का जिक्र है। देश का जो पूरा पैसा है वह दो फंड में बटा हुआ है, एक है कंसोलिडेटेड फंड और दूसरा है कंटिजेंसी फंड। कंसोलिडेटेड फंड को हिंदी में संचित निधि भी कहते हैं। संचित निधि के मायने क्या हैं? संचित निधि में बजट, विनियोग, वेतन, ऋण आदि और भारत की जो देयता है, दूसरे राज्य, दूसरे देशों को जो पैसा देना है, उससे जुड़ा हुआ जो धन है वह कंसोलिडेटेड फंड में आता है। और कंसोलिडेटेड फंड धारा दो सौ छियासठ के तहत गवर्न होता है, जिसमें कानूनी प्रावधान होना जरूरी है। इसका एक पैसा, एक पैसा भी बिना किसी कानूनी अनुमति के खर्च नहीं किया जा सकता।
दूसरी ओर कंटिजेंसी फंड है। कंसोलिडेटेड फंड संचित निधि और कंटिजेंसी फंड आकस्मिक निधि। ये आकस्मिक निधि जो रहती है, इसका खर्च कुछ अन्य मदों पर किया जाता है। और कंटिजेंसी फंड जैसा कि स्पष्ट से, शब्द से स्पष्ट है, किसी आकस्मिक आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए होता है और राष्ट्रपति के द्वारा यह होता है। धारा दो सौ सड़सठ आकस्मिक निधि के संबंध में है। धारा 280 वित्त आयोग। वित्त आयोग का जिक्र मैंने किया है पूर्व में। इसका जो गठन होता है वो धारा 280 के तहत राष्ट्रपति द्वारा होता है, पाँच वर्ष के लिए होता है, हम पाँच वर्ष के काल में होता है और इसमें तीन सदस्य होते हैं। मूल रूप से ये जो वित्त आयोग है केंद्र और राज्य के बीच वित्तीय संबंधों को परिभाषित करता है आगामी पाँच वर्षों के लिए। इसके बाद एक धारा और है जो महत्वपूर्ण है हमारे समझने के लिए, वह है धारा 300 क। 300 क के तहत बहुत महत्वपूर्ण परिवर्तन किया गया है। आपको याद होगा, राइट टू प्रॉपर्टी, संपत्ति का अधिकार एक मूलभूत अधिकार हुआ करता था हमारे मूल संविधान में। बाद में इसे कानूनी अधिकार का रूप दे दिया गया और मौलिक अधिकारों से हटा दिया गया। जब इसे कानूनी अधिकार का रूप दे दिया गया तो उसको धारा 300 क में परिभाषित किया गया, संपत्ति या प्रॉपर्टी को एक कानूनी अधिकार का दर्जा दे दिया गया।
इस प्रकार एक नज़र हम डालें थोड़ा संविधान के उस क्रम पर जिसमें किस अनुच्छेदों के को किन विषयों के तहत डाला गया है, तो हम देखेंगे कि संघ राज्य अनुच्छेद एक से चार भाग एक, भाग दो नागरिकता से संबंधित है, पाँच से ग्यारह मूलभूत अधिकार मौलिक अधिकार अध्याय भाग तीन बारह से पैंतीस, directive principles of state policy भाग चार छत्तीस से इक्यावन, फिर चार क जिसका संबंध कर्तव्य से है इक्यावन क, फिर पांचवा है संघ, पांचवा भाग का संबंध संघ से है बावन से एक सौ इक्यावन, छठवां है राज्य, छठवां भाग राज्य एक सौ बावन से दो सौ सैंतीस तक। उसके बाद सातवां भाग जो है उसका संबंध स्टेट से है, स्टेट बी से, धारा दो सौ अंठानवे। आठवें भाग का संबंध यूनियन टेरिटरी या संघ शासित क्षेत्रों से है, दो सौ उनचालीस से दो सौ बयालीस तक। नौवीं, नौवां अध्याय नौवां भाग का संबंध पंचायत से है, स्थानीय शासन के संबंध में भाग नौ, भाग नौ का इसका संबंध जुड़ा हुआ है, जिसमें भाग नौ में दो सौ तिरालीस का संबंध पंचायत से है, नगर पालिका का संबंध दो सौ तिरालीस से है, और जो कोऑपरेटिव्स की बात करते हैं वह भी दो सौ तिरालीस से ही जुड़ा हुआ है, लेकिन नौ क और नौ ख के रूप में। दसवां भाग है शेड्यूल्ड एरिया दो सौ चवालीस और भाग ग्यारह फिर से सेंटर स्टेट रिलेशंस के संबंध में है।
आपको ये बात याद रखनी पड़ेगी कि जो शब्द है फेडरेशन या संघ, वो हमारे संविधान में उसका उपयोग कहीं नहीं हुआ है। यद्यपि कक्षा के दौरान, अध्याय के अध्ययन के दौरान संघ शब्द का बारंबार उपयोग हुआ है, पर संवैधानिक रूप से इसका उपयोग हो, लेकिन संविधान में यह शब्द नहीं लिया गया। उसके बदले हमारा संविधान इसे यूनियन कहता है, यूनियन ऑफ स्टेट्स। तो संघात्मक या संघीय प्रणाली का अर्थ यूनियन ऑफ स्टेट्स माना जाता है हमारे संदर्भ में, फेडरेशन नहीं। भारत का जो फेडरेशन सिस्टम है वह कनाडा से काफ़ी कुछ लिया हुआ है। याद रखेंगे, अमेरिका से नहीं। अमेरिका का संघीय मॉडल बिल्कुल अलग है। कनाडा का संघीय मॉडल हमारे संघीय मॉडल से काफ़ी कुछ मिलता है और इसीलिए हम कह सकते हैं कि हमारे संविधान में संघीय मॉडल की प्रेरणा हमने कनाडा से ली है। किस रूप में हम कनाडा से मिलते हैं? पहला, जिस ढंग से संघ बना है। दूसरा, जिस ढंग से डिसइंटीग्रेशन के प्रावधान हैं, जिसमें डिसइंटीग्रेट होने का, अलग होने का प्रावधान ही नहीं है। तीसरा, यूनियन शब्द की जो प्राथमिकता हमारे संघ में है वह भी कनाडा में भी कमोबेश वैसी है। कैनेडियन फेडरेशन जो है कनाडा का, उसे भी यूनियन कहते हैं।
और चौथा जो इस बात को साबित करता है कि हम यूनियन ऑफ स्टेट्स की प्रेरणा हमने कनाडा से ली, उसका चौथा उदाहरण ये हो सकता है कि जैसे कनाडा के संविधान में केंद्र के हाथ में ज़्यादा शक्तियां हैं, वैसा ही भारत के संविधान में केंद्रीय सरकार, केंद्रीय सत्ता को ज़्यादा शक्तियां, संघ को ज़्यादा शक्तियां, यूनियन को ज़्यादा शक्तियां। हम फेडरल गवर्नमेंट बनाम यूनिटरी गवर्नमेंट की यदि तुलना करें, एक तुलनात्मक अध्ययन थोड़ा सा जरूरी होगा एक सही समझ के लिए। तो फेडरल गवर्नमेंट में डुअल सरकार होती है दो तरीके की, एक नेशनल गवर्नमेंट और एक स्टेट गवर्नमेंट, जबकि यूनिटरी में एक ही सरकार होगी। ये एक सरकार चाहे तो कुछ रीजनल सरकारें बना सकती है, लेकिन भारत के संदर्भ में रीजनल सरकारें बनाई नहीं जाती। रीजनल सरकारें क्षेत्रीय सरकारों के लिए अलग से प्रावधान है जिसे राज्य सरकारें कहते हैं। दूसरा अंतर, फेडरल में रिटन संविधान होता है, लेकिन यूनिटरी में जरूरी नहीं है कि लिखित संविधान हो। संविधान लिखित भी हो सकता है जैसा कि फ्रांस में है, या अनरिटन भी हो सकता है जैसा कि इंग्लैंड में है। इंग्लैंड के अनरिटन संविधान के मायने क्या है ये भी थोड़ा हम समझ लें। वहाँ संविधान लिखित नहीं है, इसका मतलब ये नहीं वहाँ कोई भी कानून कैसा भी मन मर्जी से बना सकता है। इसका अर्थ केवल यही है कि वहाँ भारत के जैसे संविधान जैसी एक पुस्तक नहीं है। कानून अलग-अलग रूप से बने हुए हैं और अपनी अपनी जगह लिखे हुए हैं। एक संविधान की पुस्तक के रूप में एकीकृत नहीं है, यही अंतर है। तीसरा अंतर दोनों में, फेडरल बनाम यूनिटरी में, कि शक्तियों का विभाजन, जबकि यूनिटरी में शक्तियों का विभाजन नहीं होता, सारी शक्तियां केवल एक और एक केंद्रीय सरकार में रहती हैं। चौथा अंतर, संविधान सुप्रीम होता है, सर्वोच्च होता है, लेकिन यूनिटरी में संविधान सर्वोच्च हो सकता है और नहीं भी हो सकता। जैसे जापान में संविधान सर्वोच्च है, लेकिन ब्रिटेन में संविधान नहीं है सबसे ऊपर, संसद है।
पांचवा अंतर, फेडरल गवर्नमेंट में संविधान जो है वो बड़ा रिजिड रहता है, क्योंकि कई तरह की सरकारें हैं। स्पष्टता के लिए आवश्यक है कि संविधान लिखित हो और चूँकि लिखित है उसमें स्पष्टता हो बिल्कुल, और इसलिए रिजिड रहता है, कठोर रहता है, जिसमें संशोधन के प्रावधान आ, सरल नहीं होते। लेकिन यूनिटरी गवर्नमेंट ने संविधान जो है वह नरम भी हो सकता है, फ्लेक्सिबल भी हो सकता है, रिजिड भी हो सकता है। ब्रिटेन में बड़ा फ्लेक्सिबल है, किसी कानूनी प्रक्रिया को, किसी कानून को बदलने की प्रक्रिया जो है बड़ी सरल है, लेकिन फ्रांस में बहुत रिजिड है, जबकि दोनों ही यूनिटरी सरकारें हैं। छठवां अंतर जुडिशरी के मामले में। जुडिशरी के मामले में फेडरल गवर्नमेंट में जुडिशरी स्वतंत्र रहती है, जबकि यूनिटरी गवर्नमेंट में जुडिशरी स्वतंत्र हो सकती है, नहीं भी हो सकती। यह विभिन्न देशों पर निर्भर करता है। सातवां अंतर, फेडरल मामले में जो संसद है वह दो सदनीय होता है, उसके दो सदन होंगे, जैसे लोकसभा और राज्यसभा जैसे भारत में है, या हाउस ऑफ लॉर्ड्स और हाउस ऑफ कॉमन्स जैसा बातें हैं। लेकिन यूनिटरी में ज़रूरी नहीं है कि दो हो, दो भी हो सकता है, एक भी। इंग्लैंड में दो है, जिसका मैंने जिक्र किया, house of lord, house of Commons. लेकिन यूनिकैमरल भी हो सकता है, अर्थात एक ही हाउस होगा, जैसे चाइना में, वहाँ यूनिटरी सरकार है और एक ही सदन है, दो सदन की व्यवस्था वहाँ नहीं है।